प्रिय छात्र छात्राओं, आप सभी बारहवीं इंटरमीडिएट CBSE और Bihar school examination board Patna के परीक्षार्थियों तथा मनोविज्ञान विषय से प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे अन्य प्रतियोगी परीक्षार्थियों का आज के चैप्टर थ्री के टॉपिक मीटिंग लाइफ चैलेंजेस अर्थात जीवन की चुनौतियों का सामना शीर्षक पाठ के पार्ट टू क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग आज पार्ट टू के अंतर्गत कुछ नए नए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के वैकल्पिक उत्तरों में से सही वैकल्पिक उत्तरों को जानने की कोशिश करेंगे। वैकल्पिक उत्तर क्रमशः ए, बी, सी तथा डी के रूप में होंगे। आशा करते हैं चैप्टर थ्री के आज का पार्ट टू क्लास आप सभी परीक्षार्थियों के लिए काफ़ी उपयोगी और लाभदायक सिद्ध होगा। आज के पाठ का पहला वस्तुनिष्ठ प्रश्न इस प्रकार है। इनमें कौन तनाव का सामना या प्रबंधन के लिए सबसे प्रभावी योजना है? प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए। इनमें कौन तनाव का सामना या प्रबंधन के लिए सबसे प्रभावी योजना है? वैकल्पिक उत्तर ए, पारिवारिक कार्यक्रम, फैमिली प्रोग्राम, बी, व्यावसायिक सहारा, ऑक्यूपेशनल सपोर्ट, वैकल्पिक उत्तर सी, संज्ञान में परिवर्तन, चेंज इन कॉग्निशन, और डी, सामुदायिक सहारा यानी कम्युनिटी सपोर्ट। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा सी, संज्ञान में परिवर्तन, चेंज इन कॉग्निशन। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए प्रश्न इस प्रकार है। अपने वातावरण के सतत आवाज के साथ समंजन स्थापित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए। अपने वातावरण के सतत आवाज के साथ सामंजन स्थापित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? वैकल्पिक उत्तर ए, आदत, हैबिट, बी सीखना लर्निंग, सी परिपक्वता मैचुरेशन और डी अभ्यसन यानी हैबिचुएशन। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी अभ्यसन। अगला प्रश्न, कोबासा के अनुसार इनमें कौन दृढ़ व्यक्तित्व से संबंधित गुणों में शामिल है? छात्र छात्राएं ध्यान दें, परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं। कोबासा के अनुसार इनमें कौन दृढ़ व्यक्तित्व से संबंधित गुणों में शामिल है? वैकल्पिक उत्तर ए वचनबद्धता यानी कमिटमेंट, बी नियंत्रण यानी कंट्रोल, सी चुनौती यानी चैलेंज और डी इनमें सभी। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी इनमें सभी। छात्र छात्राएं ध्यान दें, इस प्रश्न को दूसरे तरह से भी पूछ, पूछा जा सकता है कि कोबासा के अनुसार इनमें कौन दृढ़ व्यक्तित्व से संबंधित गुणों में शामिल नहीं है। तो ध्यान देंगे, वचनबद्धता, नियंत्रण और चुनौती ये कोबासा के दृढ़ व्यक्तित्व से संबंधित गुणों में शामिल हैं। इनके अलावा अगर कोई भी चीज को देता है तो वो इसमें शामिल नहीं है। बहुत ही आसान है इस प्रश्न के उत्तर को याद रखना कि थ्री सी के रूप में हम याद रखेंगे। वचनबद्धता यानी कमिटमेंट, नियंत्रण यानी कंट्रोल और चुनौती यानी चैलेंज। ये तीन सी या थ्री सी जिस व्यक्ति में पाए जाते हैं उस व्यक्ति को ही दृढ़ व्यक्तित्व से संबंधित व्यक्ति कहा जाता है। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, तगड़ा व्यक्तित्व हार्डी पर्सनालिटी को क्या कहा जाता है? छात्र छात्राएं इस प्रश्न के उत्तर को भी ध्यान से याद रखने की कोशिश करेंगे। प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं, तगड़ा व्यक्तित्व यानी हार्डी पर्सनालिटी को क्या कहा जाता है? वैकल्पिक उत्तर ए टाइप ए व्यक्तित्व, बी टाइप बी व्यक्तित्व, सी टाइप सी व्यक्तित्व और डी टाइप एच व्यक्तित्व। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी टाइप एच व्यक्तित्व। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन प्रतिबल यानी स्ट्रेस का सकारात्मक प्रभाव है?
छात्र छात्राएं ध्यान दें, प्रश्न को दूसरे तरह से भी पूछा जा सकता है कि प्रतिबल यानी स्ट्रेस के सकारात्मक प्रभाव को क्या कहा जाता है। तो इन दोनों प्रश्नों का वैकल्पिक उत्तर मैं इन वैकल्पिक उत्तरों में से बतलाऊंगा। सबसे पहले प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं कि प्रतिबल का सकारात्मक प्रभाव है। वैकल्पिक उत्तर ए तनावहीनता, बी डिस्ट्रेस, सी यूस्ट्रेस, डी इनमें कोई नहीं। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा सी यूस्ट्रेस। ध्यान देंगे छात्र छात्राएं, प्रतिबल का जो सकारात्मक प्रभाव होता है उसको ही हम यूस्ट्रेस के नाम से जानते हैं, जबकि प्रतिबल का जो नकारात्मक प्रभाव होता है वह डिस्ट्रेस कहलाता है। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए प्रश्न इस प्रकार है, इनमें कौन प्रतिबल के दैहिक पक्षों को नियंत्रण करने की प्रक्रिया है? यह भी प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न को एक बार फिर दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन प्रतिबल के दैहिक पक्षों के नियंत्रण करने की प्रक्रिया है? वैकल्पिक उत्तर A distress, B biofeedback, C शिथिलीकरण और डी अभिप्रेरणा। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा बी बायोफीडबैक। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन तनाव प्रबंधन यानी स्ट्रेस मैनेजमेंट से संबंधित प्रविधियों में शामिल है? परीक्षा के दृष्टिकोण से यह भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए। प्रश्न इस प्रकार है, इनमें कौन तनाव प्रबंधन यानी स्ट्रेस मैनेजमेंट से संबंधित प्रविधियों में शामिल है? वैकल्पिक उत्तर ए दृढ़ग्राही प्रशिक्षण, बी बायोफीडबैक प्रविधि, सी तनाव टीका चिकित्सा और डी इनमें सभी। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी इनमें सभी। अगला प्रश्न, किसी व्यक्ति में तनाव की स्थिति में इनमें से कौन सी संज्ञानात्मक विकृति उत्पन्न होगी?
वैकल्पिक उत्तर ए, एकाग्रता की क्षमता में कमी एवं स्मृति शक्ति का छिन्न होना, बी, ध्यान में क्षण भंगुरता का बढ़ना, सी, अवधान विस्तार का कम होना और डी, इनमें सभी। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी, इनमें सभी। अगला प्रश्न आप सभी छात्र छात्राओं के लिए प्रश्न इस प्रकार है, इनमें कौन सी विशेषता तनाव प्रतिरोधी व्यक्तित्व में नहीं पाई जाती है? परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न को एक बार फिर दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए। इनमें कौन सी विशेषता दबाव प्रतिरोधी व्यक्तित्व यानी स्ट्रेस रेसिस्टेंस पर्सनालिटी में नहीं पाई जाती है? वैकल्पिक उत्तर ए, चुनौती चैलेंज, बी, प्रतिबद्धता कमिटमेंट, सी, नियंत्रण कंट्रोल और डी, दुश्चिंता एंजाइटी। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डी, एंजाइटी यानी दुश्चिंता। ये दबाव प्रतिरोधी व्यक्तित्व में नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न आप सभी छात्र छात्राओं के लिए, व्यक्ति में सकारात्मक एवं नकारात्मक घटनाओं से उत्पन्न तनाव को क्या कहा जाता है? वैकल्पिक उत्तर ए, यूस्ट्रेस एवं डिस्ट्रेस, बी, डिस्ट्रेस एवं यूस्ट्रेस, सी, प्रतिबलक, डी, कुंठा एवं द्वंद्व। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा ए, यूस्ट्रेस एवं डिस्ट्रेस। छात्र छात्राएं ध्यान दें, व्यक्ति के सकारात्मक घटनाओं से उत्पन्न तनाव को यूस्ट्रेस कहा जाता है, जबकि नकारात्मक घटनाओं से उत्पन्न तनाव को ही डिस्ट्रेस कहा जाता है। आज के पाठ का अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न इस प्रकार है, इनमें कौन तनाव के स्रोतों में शामिल है? वैकल्पिक उत्तर ए, जीवन की घटनाएं, बी, दिन प्रतिदिन की उलझने, सी, अभिप्रेरकों का संघर्ष और डी, इनमें सभी। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी, इनमें सभी। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न इस प्रकार है, सामान्य अनुकूलन संरक्षण यानी जनरल एडेप्टेशन सिंड्रोम से संबंधित अवस्थाओं का सही क्रम इनमें कौन है? वैकल्पिक उत्तर ए प्रतिरोध, परिश्रांति तथा चेतावनी। वैकल्पिक उत्तर बी चेतावनी, परिश्रांति तथा प्रतिरोध। वैकल्पिक उत्तर सी प्रतिरोध, चेतावनी तथा परिश्रांति। और वैकल्पिक उत्तर डी चेतावनी, प्रतिरोध तथा परिश्रांति। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी चेतावनी, प्रतिरोध, परिश्रांति। ये समान अनुकूलन संरक्षण की अवस्थाओं का सही क्रम है। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, विभिन्न शोधों एवं अध्ययनों द्वारा इस बात की पुष्टि हुई है कि इनमें से कितने प्रतिशत रोगों का कारण तनाव होता है। प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए। विभिन्न शोधों एवं अध्ययनों द्वारा इस बात की पुष्टि हुई है कि इनमें से कितने प्रतिशत रोगों का कारण तनाव होता है। वैकल्पिक उत्तर ए पच्चीस प्रतिशत, बी चालीस प्रतिशत, सी पचास प्रतिशत और डी पचहत्तर प्रतिशत। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी पचहत्तर प्रतिशत। आज के पाठ का अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न इस प्रकार है, अप्रबंधित कार्य यानी अनमैनेजमेंट या अनमैनेज्ड वर्क तनाव उत्पन्न करता है। इस कथन की पुष्टि किनके अध्ययनों से होता है? वैकल्पिक उत्तर A Karen Horney, B Adler एवं Jung, C Rice, D Maslow. इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा सी राइस, यानी राइस का ही यह अध्ययन है कि अप्रबंधित कार्य व्यक्ति में तनाव को उत्पन्न कराता है। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, जब कोई व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की तुष्टि के लिए बाह्य कारकों के साथ उचित समन्वय स्थापित करता है तो इसे कहा जाएगा।
वैकल्पिक उत्तर ए अनुकूलन एडप्टेशन, बी समन्वय कोऑर्डिनेशन, सी समायोजन एडजस्टमेंट और डी इनमें सभी। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा सी समायोजन यानी एडजस्टमेंट। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन प्रतिबल का एक स्रोत नहीं है? परीक्षा के दृष्टिकोण से यह भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन प्रतिबल का एक स्रोत नहीं है? वैकल्पिक उत्तर ए जिंदगी की घटनाएं, बी अभिघातज घटनाएं, सी उलझने और डी पारिवारिक समर्थन। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा डी पारिवारिक समर्थन प्रतिबल का एक स्रोत नहीं होता है। अगला प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, प्रश्न इस प्रकार है, तनाव को कम करने हेतु समस्या केंद्रित समायोजी उपाय को महत्वपूर्ण माना है। वैकल्पिक उत्तर ए लेजारस ने, बी फोकमैन ने, सी ए तथा बी और डी बेंडूरा। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा सी ए तथा बी यानी लेजारस और फोकमैन उन्नीस सौ चौरासी में अपने किए गए अध्ययनों के आधार पर समस्या केंद्रित समायोजी उपाय को तनाव करने हेतु काफी महत्वपूर्ण माना है। आज के पाठ का अगला प्रश्न आप सभी छात्र छात्राओं के लिए प्रश्न इस प्रकार है, इनमें कौन दबाव यानी स्ट्रेस, असंक्राम्य तंत्र तथा अंतःस्रावी क्रियाओं के बीच होने वाले अंतःक्रियाओं का अध्ययन करता है? प्रश्न को एक बार फिर से दोहराते हैं आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, इनमें कौन दबाव, असंक्राम्य तंत्र तथा अंतःस्रावी क्रियाओं के बीच होने वाले अंतःक्रियाओं का अध्ययन करता है? वैकल्पिक उत्तर ए न्यूरो मनोविज्ञान, बी साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी, सी संज्ञानात्मक मनोविज्ञान, डी एंटीजेंस। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा बी साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी। और आज के पाठ का अंतिम प्रश्न आप सभी परीक्षार्थियों के लिए, परीक्षा के दृष्टिकोण से यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न इस प्रकार है, विचारों, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के फलस्वरूप विरोध के फलस्वरूप पैदा हुए विक्षोभ या तनाव की स्थिति को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न को दूसरे तरह से भी पूछा जा सकता है, जो प्रश्न इस प्रकार का होगा, विचारों, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के परस्पर विरोध के फलस्वरूप पैदा हुए तनाव या विक्षोभ की स्थिति को क्या कहा जाता है? वैकल्पिक उत्तर ए कुंठा, बी द्वंद्व, सी तर्क और डी तनाव। इस प्रश्न का सही वैकल्पिक उत्तर होगा बी द्वंद्व यानी कन्फ्लिक्ट। और अब आज का ये पाठ यहीं पे समाप्त होता है। आशा करते हैं आज का पाठ आप सभी प्रतियोगी परीक्षार्थियों तथा CBSE और बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के बारहवीं की परीक्षा दे रहे या देने वाले परीक्षार्थियों के लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगा। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।